भारतीय संस्कृति में यज्ञ, योग एवं आयुर्वेद जैसी अमूल्य विद्याएँ हैं, जिसका मूल है वेद। इतिहास की ओर दृष्टि डालें तो भगवान राम, भगवान कृष्ण से लेकर राजा महाराजाओं, ग्रामवासियों व अरण्यवासी ऋषियों की कुटियों तक नित्य व नैमित्तिक यज्ञों का प्रचलन देखने को मिलता है।
हमारे शास्त्रों में अलग अलग उद्देश्यों को लेकर के और अलग अलग शोधन के अलग अलग द्रव्यों का विधान किया है। जैसे हमारे शरीर में किसी भी प्रकार की कोई भी व्याधि है तो उस व्याधि से बचने के लिए दूर्वा व्याधि विनाशाय होमयेत, अर्थात सभी प्रकार की बीमारियों से मुक्ति पाने के लिए हम दूर्वा घास होती है उसकी हवि दें, उससे हवन करें तो हम सभी प्रकार की बीमारियों से बच सकते। दूर्वा घास, चावल और घी की आहुति देने पर भी सभी प्रकार के रोगों का नाश होते हैं और पांचों तत्वों में फैले हुए सभी प्रकार के जो उत्पात हैं या दोष हैं उसका निवारण होता है। अथर्ववेद में कहा गया है, इदम हवीर यातु धाना नदी फेन इमाम वहत, अर्थात जैसे नदी का जल जाग को बहा ले जाता है, नदी का जल कचरे को बहा ले जाता है, इसी प्रकार से यह जो हवि हम यज्ञाग्नि में आहूत करते हैं वो सभी प्रकार के यातनादायक, कष्टदायक, पीड़ादायक जो रोग होते हैं उनको वैसे ही बहा करके ले जाते हैं।
जो हमारे प्राचीनतम शास्त्र हैं, सभी जगहों पे यज्ञों की महिमा के विषय में बहुत कुछ बताया गया है और यज्ञ भी मुख्य रूप से 21 प्रकार के माने गए हैं, उसको भी तीन प्रकार में बांटे गए हैं, जिसमें नित्य, नैमितिक और काम्य यज्ञ। नित्य यज्ञ वह होते हैं जो हमें प्रतिदिन करना होता है, जिसे Agnihotra है, इसको हमें प्रतिदिन करना होता है, उसको कहते हैं नित्य कर्म। और नित्य कर्म क्यों करते हैं? तो पहले ही दिन मैंने आपको बताया था, नित्य कर्म करने से चित्त की शुद्धि होती है। स्वामी आचार्य शंकराचार्य जी ने कहा कि हमारे चित्त की शुद्धि के लिए, और उसके लिए उदाहरण बताते हुए मैंने कहा था कि जैसे ताम्र लोटे को हम प्रतिदिन धोते हैं तो वो उज्जवल रहता है, ऐसे हमारा चित्त भी दैनिक कर्मों को करने से हमेशा शुद्ध रहता है, पवित्र रहता है। तो इसके लिए एक तो होता है स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने जो हमारे पंच तत्व हैं, ईश्वर की उपासना से लेकर के इस प्रकृति के संतुलन के लिए विशेष रूप से यज्ञ को देखा है, तो इस रूप में भी हमें लाभ उठाने के लिए हम Agnihotra को विशेष रूप से कर सकते हैं। आचार्य शंकराचार्य जी ने भी घर को पवित्र, सुगंधित और सही रखने के लिए, दुखों से जीवन को दूर रखने के लिए हमें अपने जीवन में अवश्यमेव अवश्य रूप से यज्ञ को अपनाना चाहिए। श्मशान तुल्यानि गृहाणि तानि, यदि हम अपने घर में यज्ञ नहीं करते हैं तो श्मशान के तुल्य हमारे घर हो जाते हैं। और इसी प्रकार श्रीमद् भगवद गीता में भगवान श्री कृष्ण जी ने जो बताया, यज्ञ शिष्टासीना संतो मुच्यन्ते सर्वकिल्बिषै भुज्यन्ते तु त्वघम पापा ये पचंती आत्म कारणा। जो यज्ञ करने के बाद शेष बचे हुए का पान करता है वो सभी पापों से मुक्त हो जाता है। और भुज्यन्ते तु त्वगम पापा ये पचंती आत्म कारणात्, और बिना यजन किए जो भोजन करता है वो अन्न नहीं मल को खा रहा है, वो पाप को खा रहा है। और यज्ञ शिष्टा अमृत भुजो यान्ति ब्रह्म सनातनम, जो यज्ञ शेष का पान करता है वो सनातन ब्रह्म को प्राप्त करता है। इस प्रकार से अलग अलग जगह पे अलग अलग रूपों में कहा गया। तो नित्य यज्ञ, नित्य यज्ञ में जो यह Agnihotra है उसकी बहुत बड़ी महिमा, एक सबसे बड़ा अश्वमेघ यज्ञ कहा जाता है और एक सबसे बड़ा Agnihotra को कहा जाता है। अर्थात खर्च की दृष्टि से और अन्य अपेक्षाओं से देखें तो अश्वमेघ यज्ञ बड़ा है जो सामान्य व्यक्ति कर ही नहीं सकता है। दूसरा, दैनिक Agnihotra है वह समय की अपेक्षा से, अर्थात जब से हमारा उपनयन संस्कार होता है वहां से लेकर के जब तक हम जिए, जरा मर्य पर्यंत यह सत्र कहा गया है। जरया हुआ मृत्युर्वा मुच्यन्ते, या तो हम बिल्कुल जरा अवस्था में आ जाए कि अब हम अपना खुद का पानी भी नहीं पी सकते हैं, ऐसी अवस्था आ जाए, या तो तब छूट सकता है या फिर मृत्यु, या तो मृत्यु के बाद ही ये Agnihotra छोड़ने योग्य है या छूटता है। तो जरा मृत्यु पर्यंत इसको, इसका आचरण करने के लिए हमें कहा गया है। और कहा गया अग्निहोत्रस्य अश्वमेघस्य आपति ही, जो इस Agnihotra को निष्ठापूर्वक श्रद्धापूर्वक नित्य प्रति विधिपूर्वक करता है वो अश्वमेघ यज्ञ का जो फल है उसको प्राप्त कर लेता है। अर्थात सभी प्रकार के सुखों की सिद्धि करने में वो समर्थ हो जाता है। अश्वमेघ यज्ञ की सिद्धि उनको प्राप्त हो जाती है। तो इस प्रकार से हमारे शास्त्रों में अलग अलग जगह पे अलग अलग रूपों में बताया। हम यदि यजुर्वेद में भी देखें तो यजुर्वेद का प्रथम मंत्र, यजुर्वेद का प्रथम मंत्र वसोह पवित्रमसि द्योरसि पृथ्वीरसि मातरिस्वानो धर्मोसि परमेण धामना दृहस्व मा ह्वार्माते यज्ञ प्रतिम ह्वार्षित। वसोह, वसोह कहते हैं यज्ञ को, वसोह पवित्रमसि, पवित्रता का हेतु है यह यज्ञ हवन Agnihotra. वसोह पवित्रमसि द्योरसि, यह द्युलोक में स्थित होने वाला है, द्युलोक को संतुलित करने वाला है, द्युलोक में पवित्रता शुद्धिकरण और स्वास्थ्य को फैलाने वाला। वसोह पवित्र है द्योरसि। पृथ्वी रसि, यह पृथ्वीलोक को भी धारण करने वाला है, पृथ्वीलोक के ऊपर सुख का आच्छादन करने वाला है, पृथ्वीलोक के ऊपर जो असंतुलन है उसको संतुलन में बदलने वाला है, पृथ्वीलोक भी सुख का विस्तार करने वाला है। इसलिए वसोह पवित्र रसी द्योरसी पृथ्वी रसी मातरिस्वानो धर्मोसी, मातरिस्वान कहते हैं वायु जो द्युलोक और भूलोक के बीच में विचरण करती है। मातरिस्वानो धर्मोसी, यह जो वायु है उसको पवित्र करने वाला, शुद्ध करने वाला, सुगंधित करने वाला, उसमें स्थित होने वाला है यह यज्ञ। इस वायु को स्वच्छ, शुद्ध, पवित्र, जीवनी शक्ति से युक्त करने का कार्य करता है।
वसो पवित्रमसी द्योरसी पृथ्वी से मातृ स्वानो धर्मोसी परमेण धामना दृहस्व मा ह्वारमा यज्ञ पतिम हारसे। जिस जिस जगह पर यह यज्ञ होता है, परमेण धामना दृहस्व, वह परम धाम बन जाते हैं। दृहस्व, वो हमारी वृद्धि करने वाले स्थान बन जाते हैं, हमें सुख पहुँचाने वाले स्थान हो जाते हैं, वो हमारे कल्याण के हेतु बन जाते हैं। इसलिए कहा होत्रि सदनम हरितम हिरण्ययम। हमारे वेदों में कहा कि जहाँ पर यह यज्ञ होता है, जिस घर में यह यज्ञ होता है, वह देवालय सा दिव्य हो जाता है, पवित्र होता है, सुगंधित हो जाता है। उस घर में देवीय शक्तियों का वास होने लग जाता है और जो व्यक्ति यज्ञ करता है वो स्वयं देवता बन जाता है। दाना देव, जो व्यक्ति देता है वो देव बन जाता है। जो Agnihotra करता है वो अनंत गुना, दो हाथ से कमाओ और हजार हाथ से बांटने का कार्य है Agnihotra, यज्ञ, हवन, हजारों गुना लाभ देने वाला। यह पुण्यों की कृषि, पुण्यों की फैक्ट्री, जो भी कहे अलग-अलग भाषाओं में या अलग-अलग शब्दों में, लेकिन एक बहुत ही बड़ा साधन, माध्यम है। वसो पवित्र मसी द्यो से पृथ्वी से मात्र स्वानो धर्मों से परमेण धामना दृढ़ ये हमें जहां पे हम इस यज्ञ को करते हैं वो परम धाम बन जाते हैं, वो कल्याणकारी स्थान बन जाते हैं और दृढ़स्व हमें बढ़ाने वाला, हमारी वृद्धि करने वाला, हमारी पुष्टि करने वाला, हमारा, हमारी उन्नति करने वाले वो स्थान हो जाते। परमेण धामना दृढ़स्व मा ह्वारमा यज्ञ पतिम वार्षित। हे यजमान, तू इस यज्ञ का कभी त्याग मत कर और यज्ञ को कराने वाला भी इस यज्ञ का कभी त्याग, यजमान भी ना करे और यज्ञ को कराने वाला कभी भी इस यज्ञ का त्याग ना। इस प्रकार से पहले ही मंत्र में इस यज्ञ की महिमा द्युलोक से लेकर के भूलोक पर्यंत, स्थान स्थान से लेकर के व्यक्ति पर्यंत, सब जगह पे यज्ञ की महिमा, यज्ञ स्थित होने वाला और यज्ञ के लाभ बताए और कहा परमेण धामना दृढ़ स्व मा ह्वारमा ते यज्ञ पद में। हे याचिक पुरुष, हे मनुष्य, तो इस यज्ञ का कभी त्याग मत कर। इस प्रकार से बताया गया। और श्रीमद् भगवद गीता आदि का जैसे मैंने प्रमाण आपके सामने रखा, यज्ञ शिष्टामृत भुजो यान्ति ब्रह्म सनातनम, सनातन ब्रह्म को वो प्राप्त कर लेता और सभी प्रकार से पापों मुच्यन्ते सर्व किल विषय, सभी क्लेशों से पापों से मुक्त हो जाता है। इससे बड़ा और साधन और क्या हो सकता है। तो इस प्रकार से हमारे शास्त्रों में अलग अलग जगह पे अलग अलग रूपों में यज्ञ की महिमा बताई। और महर्षि देव दयानंद सरस्वती जी ने जब यज्ञ की महिमा बताई, यज्ञ करने के लिए विशेष रूप से बताया, और ऋग्वेद आदि भाष्य भूमिका में यज्ञ करने के विषय में जब उन्होंने वेद का प्रमाण देना चाहा और प्रमाण दिया कि वेद में कहाँ लिखा है कि हम यज्ञ करें, तो वहां पर विशेष रूप से स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने बताया है कि हम जो यज्ञ है, हवन है, Agnihotra है, उसको करने के लिए समिधा अग्निम दुवस्यत घृतेर बोधयतातिथिम आस्मिन हव्या जुहोतन। समिधा अग्निम दुवस्यत, समिधाओं में अग्नि को स्थापित करें और घृत की आहुति प्रदान करके दुवस्यत उसको और बढ़ाए।
समिधाग्निम दुवस्यता घृतैर्बोधयता अतिथि, अतिथि रूप उस अग्नि को घृत के माध्यम से उसको हम सिंचित करें, घृत की आहुति देकर के उस अग्नि को हम विशेष रूप से बढ़ाएं। बोधयता अतिथि आस्मिन हव्या जुहोतना, और उस अग्नि में जो हमारे पास विशेष औषधियां, जड़ी बूटियां, सामग्री आदि है, उसकी हम आहुति दे करके उसको प्रदीप्त करें, उसको बढ़ाएं और उसको हम संपन्न करें यज्ञ को। यह सरलतम विधि के रूप में और शास्त्रीय विधान में वेदों का प्रमाण देते हुए कि वेदों में कहाँ कहाँ है यज्ञ करने के लिए, तो उस में ऋग्वेद आदि भाष्य भूमिका में मीमांसा करते हुए स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने इस मंत्र को प्रस्तुत किया। समिधाओं के माध्यम से हम अग्नि को प्रदीप्त करें, घृत के माध्यम से उस अतिथि रूप अग्नि को और बढ़ावें, उसकी व्यवस्था करें और उसमें हम हविर द्रव्यों की आहुति प्रदान करें। यह यज्ञ की विधि बताई। अब अलग-अलग शास्त्रों में उसके बाद जो बहुत सारे प्रकार के ब्राह्मण ग्रंथ, कल्प सूत्रों से लेकर गृह सूत्रों से लेकर के अनेक हमारे प्राचीन वैदिक शास्त्र हैं, जिसमें यज्ञ की मीमांसा, यज्ञ के विषय में विशेष रूप से बताया गया, वेद मंत्रों को नियुक्त किया गया, अलग-अलग विधि, क्रिया, पद्धति, प्रक्रिया के बारे में अलग-अलग रूपों में अलग-अलग जगहों पे बताया गया। और समय के विषय में हमारे शास्त्रों में बताया गया, सामान्य रूप से बहुत सारे लोगों के मन में यह क्वेश्चन या विशेष रूप से एक मानसिकता रहती है, और आज समाज में भी कुछ Agnihotra परिवार और अन्य लोग जो प्रचार प्रसार करते हैं तो मुख्यतया भार देते हैं कि सूर्योदय तो सूर्योदय के ही समय में और सूर्यास्त तो सूर्यास्त के समय में ही हमें यज्ञ करना चाहिए, आदर्श स्थिति है, हमें करना चाहिए। लेकिन जब हम शास्त्रीय विधान देखें, चाहे वह मनुस्मृति हो, चाहे वह हमारे दर्शन शास्त्र हो, न्याय शास्त्र, दोनों जगह पर जब इसकी मीमांसा आती है और इसके विषय में जब बताया गया तो वहां पे कहा गया उदिते होतव्यम, उदिते चैव अनुदिते चैव समयाद्युषिते तथा सर्वथा वर्तते यज्ञ इति अयम वैदिकी श्रुति। उदिते होतव्यम अर्थात सूर्योदय का जो काल है, अर्थात जिस समय सूर्य हमें दिख रहा है, सूर्य उदय हो चुका है, सूर्योदय है, हम सूर्य का दर्शन कर पा रहे हैं, उदिते होतव्यम तब हम हवन करें। अनुदिते होतव्यम, जब अनुदित है, अभी उगा नहीं, हम नहीं देख पा रहे, तब हवन करें। समयाद्युषिते होतव्यम, अभी उगा भी नहीं है और अभी अस्त भी नहीं हुआ, अर्थात जो संधि का काल कह रहे हैं हम, जो संध्या का काल है, जो प्रातःकाल और सायंकाल, जो संधि काल है, ना तो पूर्णतया सूर्य उदय हुआ है और ना पूरी तरह से अस्त भी है, समयाद्युषित काल का उस समय में भी हवन। अर्थात तीनों कालों के अंतर्गत यज्ञ करने के लिए विधान मनुस्मृति में द्वितीय अध्याय के पंद्रह और सोलह नंबर सूत्र में विशेष रूप से बताया। इसी प्रकार दर्शन शास्त्र में भी सम वेदांत दर्शन से लेकर के न्याय दर्शन आदि में जो इसकी मीमांसा और इस विषय में जो बातें आती हैं तो उस समय वहां पर भी इन तीनों कालों में यज्ञ के विषय में विशेष रूप से बताया गया। लेकिन प्रातःकाल और सायंकाल हम यदि संध्या के समय में ही यदि यज्ञ करते हैं तो विशेष उसका महिमा है, विशेष उसका लाभ है। उसी समय हम करते हैं तो और ज़्यादा हमारे लिए, क्योंकि हम अपनी वैदिक परंपराओं को देखें और प्राचीन परंपराओं को देखें तो उसमें संध्या काल को विशेष रूप से महत्व दिया गया है, चाहे वह आयुर्वेद आदि ग्रंथ का सदवृत्त से लेकर के वो अन्य शास्त्र हो, सब जगह पे संध्या काल में जो अन्य सभी प्रकार के कार्य है, सहाय खेती, कृषि, बिजनेस से लेकर के जो भी अलग-अलग कार्य करते हैं, उन सभी कार्यों से छूट जाने के लिए अर्थात उन सभी कार्यों को हमें छोड़ देना चाहिए और संधि काल में हमें परम पिता परमेश्वर की उपासना, आराधना, यज्ञ, हवन, Agnihotra, ब्रह्म यज्ञ आदि हमें अवश्य कर्तव्य होते हैं, उसको हमें करना चाहिए। और जब इन कर्मों को हम करते हैं तो उससे हमें अनेक प्रकार के अलग-अलग विशेष हमें लाभ प्राप्त होते हैं और अनेक प्रकार की सिद्धियां हमें प्राप्त होती हैं। यह तो यज्ञ के काल के विषय में हमने बताया। यज्ञ केवल मात्र आज समाज की दृष्टि हम देखें, सामान्य व्यक्ति की दृष्टि से देखें तो एक पूजा पाठ तक सीमित है। यज्ञ मान एक अनुष्ठान, एक देवी अनुष्ठान, एक ईश्वरीय अनुष्ठान, एक देवी शक्तियों की पूजा पाठ, इतना मात्र पे हम सीमित रह जाते और उसके आध्यात्मिक या अदृष्ट लाभ। हाँ, हमारे शास्त्रों ने भी, हमारे वेदों ने भी या अन्य शास्त्रों ने भी मुख्यतया यदि यज्ञ के कोई लाभ देखे तो अदृष्ट लाभ देखे। हमारा कर्माशय उसको ठीक करना, क्योंकि हम जिस जीवन को जी रहे हैं या आगे भी जो हम जीने वाले हैं, उन सब में पुण्य रूपी जो हमारा खाता है या शुभ या अशुभ कर्म से हमें प्राप्त जो पुण्य या पाप है, उसके आधार पे हमें सुख, शुभ, शांति, समृद्धि से लेकर के माता पिता, गुरुजन से लेकर के सभी उन्नति की परिस्थितियां, सब चीजें उस पुण्य या पाप के आधार पे हमें प्राप्त होती हैं। और उस खाते को मेंटेन करने के लिए, उस खाते को व्यवस्थित करने के लिए हमारे लिए आवश्यक होता है कि हम पुण्य कार्यों को करें, पुण्य कार्यों को संपन्न करें। उस पुण्य कार्यों को संपन्न करने के लिए विशेष रूप से हमारे शास्त्रों में Agnihotra को कहा। इसलिए मीमांसा शास्त्र में सबसे पहले Agnihotra आदि के लाभ बताते हुए पहला लाभ बताया है कि हम Agnihotra आदि क्यों करें, तो कहा है ऋणों से उऋण होने के लिए। हम इस धरती पर आए तो इस प्रकृति के पंच तत्वों से और सब चीजों से हमें बहुत कुछ लिया है। हमने ले तो लिया है, लेकिन हम दे क्या रहे हैं, हम दे कुछ पा नहीं रहे और हम ले ही ले बहुत सारी चीजें रहे। तो जो बहुत सारी चीजें हम ले रहे हैं तो उसके लिए हम ऋणी होते चले जाते हैं, हमारा पुण्य रूपी खाता क्षीण होता है। तो इसको मेंटेन करने के लिए Agnihotra करने के लिए बता गया। हम Agnihotra करते हैं तो जो हम इन प्रकृति से ले रहे हैं, इन मनुष्यों से ले रहे हैं, जो अन्य लोगों से हम ले रहे हैं, उसमें हम वापस दे करके हम अपनी सहभागिता या अपनी भूमिका हम निभाएं। इसलिए यह यज्ञ विशेष रूप से करणीय तो है ही है, लेकिन करने के साथ-साथ यह हमारे जीवन में जो लाभ प्रदान करता है उसमें एक बहुत बड़ा उपयोगी लाभ है, हम अपने पुण्य के खातों को भर सकते हैं। इसलिए आज बहुत सारे लोग इस विशेष बिंदु से प्रेरित होकर के, चाहे वह अमावस्या हो, पूर्णिमा हो, और आज वर्तमान में रविवार आदि को छुट्टी होती तो उन दिन पे विशेष रूप से आप यज्ञ कर सकते हैं अपने घर में। जितना ज्यादा आप यज्ञ करेंगे उतना ज्यादा आपको पुण्य प्राप्त होंगे, अनंत गुना पुण्य मिलते हैं। ये पुण्यों की कृषि है, ये पुण्यों की फैक्ट्री है। आप यज्ञ करेंगे तो अनंत अनंत पुण्य आपको प्राप्त होंगे और पुण्यों के आधार पर आपके जीवन में आने वाली अनुकूल या प्रतिकूल जो परिस्थितियां हैं उसमें भी आपको राहत मिलेगी और भी अनेक कार्य और अनेक लाभों की सिद्धि आपको प्राप्त होगी। तो इसलिए आप अपने घर में इस पुण्य की कृषि को अपनाएं, यज्ञ को अपनाएं, हवन को अपनाएं, Agnihotra को अपनाएं, अपने पुण्य रूपी खाते को ठीक करें। दूसरा, इसका चिकित्सा की यह पहलू भी है विशेष रूप से, इसलिए वेद में, अथर्ववेद में बताया गया, मुंचामि त्वा हविषा जीवनायकम कम यज्ञात अक्ष्मात दुरात राजयक्ष्मात ग्राहिर्जग्राह यद एतद्देनम तस्या इंद्रियाणि प्रमुक्तमेनम। अर्थात मुंचामि त्वा हविषा जीवनायकम, जो व्यक्ति मृत्यु के गर्त में चला गया, बीमारियों से घिर चुका है, जिनकी इंद्रियां शिथिल हो चुकी हैं, जिनका जीने की आशा अंतिम श्वास तक पहुंची, मुंचामि त्वा हविषा जीवन, उसको भी मैं इन रोगों से मुक्ति दिलाता हूं, उनको जीवनी शक्ति से युक्त करता हूं और उनके जीवन में शुभ का, सुख का, शांति का आधान करता हूं। इस प्रकार से यज्ञ के माध्यम से शुभ, सुख, शांति, समृद्धि, सद्भावनाएं, जो अच्छाइयां हैं उसको स्थापित करने के लिए विशेष रूप से यज्ञ के विषय में बताया। आयु को देने वाला होता यह यज्ञ सर्वे वा एते आयुर्दधाति। यज्ञ जो है, यज्ञ नास्मा सर्वे वा एते, इस प्रकार से यज्ञ हमें आयु देने वाला होता है, हमारी आयु को पुष्ट करने वाला होता है, हमारी आयु को दृढ़ करने वाला होता है। कहते हैं ना, जैसी होगी वायु वैसी होगी आयु। आज वायु प्रदूषित है तो लोगों की आयु घट रही है। आज की जो रिसर्च सामने आ रही है, जो शहरों में जो शहरीकरण हो रहा है और शहरों में रहने वाले लोगों की जो आयु है वह दिन प्रतिदिन क्षीण होती जाली जा रही है, कम होती जा रही है। और हमारे वैदिक ऋषियों की ओर जो यज्ञ करते हैं या अभी भी जो ऐसे आश्रम है उसमें रहने वाले लोगों की आयु बढ़ती है, क्योंकि वहाँ शुद्ध वायु है, पवित्र वायु है, सुगंधित वायु। जब गांव में हम रहते हैं, गांव का जो वायुमंडल होता है वो शुद्ध होता है, पवित्र होता है, सुगंधित होता है, तो वहां पे आयु बढ़ती है।
इसलिए हमारे शास्त्रों में जो इस बातों को बताया गया है, आयु वर्धक है ये। हम यदि अपने घर में अपनाएँगे तो इस वायु में, अशुद्ध वायु को शुद्ध करके हम उसको लेंगे तो हमारी आयु बढ़ेगी। इसलिए जैसी होगी वायु वैसी होगी आयु। और दूसरा एक कहावत या युक्ति समाज में बहुत प्रचलित है, विशेष रूप से जल है तो कल है। हाँ, निश्चित रूप से जल है तो कल है, लेकिन हवन है तो जीवन है। और इस जीवन में आने वाले सुख, शांति, समृद्धि या उन्नति के अवसर आदि भी प्राप्त होते हैं। तो जल है, अपने जीवन को पुष्ट करना है, आगे बढ़ाना है तो हमें विशेष रूप से यज्ञ करना पड़ेगा। इस प्रकार से हम इस यज्ञ की जो महिमा है शास्त्रों में अलग-अलग जगह पे अलग-अलग रूपों में जो बताई गई, उसके विषय एक विशेष मैं बात बताना चाह रहा हूं। आयुर्वेद ग्रंथों में जो स्वस्थ की परिभाषा है, एक मनुष्य जीवन को, स्वस्थ व्यक्ति को स्वस्थ रहने के लिए और आगे उन्नति प्राप्त करने के लिए।
है। ऐसे कई पेशेंट हमारे पास में हैं, जबकि अस्थमा और दमा वाला जो पेशेंट है वह अगरबत्ती और धुएँ से भागता है, वो सहन ही नहीं कर पाता, उसे तकलीफ होने लगती है, सांस फूलने लगती है उसकी। लेकिन यज्ञ के धुएँ से यज्ञ करने तक, शुरुआत से लेकर एंड तक उन्होंने पूरा यज्ञ करते हैं और आज वो कम 85% उनके पंप छूट गए, जो दमा अस्थमा के जो उनके पंप थे वो भी छूट गए यज्ञ करने से। और वो नियमित रूप से अपने घर में गूगल की ध्वनि आज भी ले रहे हैं वो, और उन्हें पूर्ण लाभ मिल रहा है। हम कई घरों में यज्ञ कराने गए, कई घरों में, और हमने पाया कि दमा अस्थमा वाला पेशेंट यज्ञ को छोड़कर अंदर घर की ओर भागता है, अंदर रूम की ओर भागता है। बोले नहीं नहीं, बाद में चालू करना, पहले हमको अंदर जाने दो। तो हमने उनको बताया कि जब आपको तकलीफ होने लगे तब आप अंदर चले जाना, जब तक तो बैठो, अभी तो हमने कुछ भी जलाया नहीं है, जब जलेगा धुआँ होगा तब आपको महसूस होगा ऐसा कि चलो कोई बात नहीं, हम, अ, तकलीफ हो रही है तो आप अंदर चले जाना। तो हमने ऐसा पाया कि जैसे ही हमने यज्ञ चालू किया, यज्ञ चालू करने के बाद में जैसे ही जैसे हमने घी की उसमें आहुति चालू की और वो व्यक्ति पूरा यज्ञ के समय तक बैठा रहा और पूरा लाभ उसे मिला। तो दमा अस्थमा वाले पेशेंट को तो मैं बोलूँगा कि उसे नियमित रूप से यज्ञ करना चाहिए।
यज्ञ भारतीय संस्कृति का मूल है।
तो आइए हम संकल्प लें, संसार के श्रेष्ठतम कर्म यज्ञ को अपनाएँ।
पिंड और ब्रह्मांड में संतुलन कायम करने वाले यज्ञ को अपने जीवन का अभिन्न अंग बनाएं एवं प्रकृति मां के प्रति अपने ऋणों को अदा करें।
विश्व स्वास्थ्य का एक नारा, यज्ञ से होगा जग उजियारा। भारतीय संस्कृति की अमूल्य विरासत यज्ञ की महिमा को जानने हेतु वैदिक चैनल पर प्रतिदिन प्रातः एवं सायं साढ़े ग्यारह बजे YAGYA MAHIMA कार्यक्रम से जुड़ें। विशेष जानकारी हेतु संपर्क करें मोबाइल नौ शून्य छह आठ पांच छह पांच तीन शून्य छह।